<coughs> पढ़ते हैं। हमें कहता है कि कुछ आपको लाइबिलिटी गिवन है जिसमें प्रेफरेंस शेयर है, इक्विटी है, रिजर्व इंक्लूडेड है, टैक्स गिवन है आपको और डिबेंचर है, क्रेडिटर गिवन है। ठीक है सर, तो हमें यहाँ पे एसेट्स में goodwill, fix assets, investment, current, preliminary expense, discount on issue of debenture वगैरह वगैरह गिवन है। कहता है the average profit, the average profit of the company after deducting the interest on debenture and taxes, यानी जो प्रॉफिट आपको बता रहे हैं उसमें से हमने इंटरेस्ट माइनस कर दिया और टैक्स को भी माइनस कर दिया। ठीक है सर, हमें वही प्रॉफिट लेना है जिसमें से ये सारी चीजें माइनस हो, इकतीस हजार। कहता है the market value of the machinery including the assets, including in the assets rupees five thousand more, यानी जो मशीनरी कहता है the market value of the machinery including in the assets is five thousand more, यानी जो आपको इस एसेट्स के अंदर एक मशीनरी होगा कोई भी, उस मशीनरी को जोड़ा हुआ है वो अब जितने का भी जुड़ा था वो उतना नहीं रहने वाला, पाँच हजार रुपए और बढ़ जाना है। यानी मार्केट वैल्यू ऑफ अगर फिक्स एसेट्स की बात करूँ तो one lakh eighty five thousand आ जाएगा। क्लियर है? आगे कहता है क्वेश्चन में एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न टेन परसेंट, जो कि मैंने कहा था एक्सपेक्टेड समझ रहे हो ना कि हम फ्यूचर में इतना कमा लेंगे, और ये रेट किस काम आता है, नॉर्मल प्रॉफिट निकालने के। Calculate the value of goodwill at the three time of super profit, जो भी सुपर प्रॉफिट निकालोगे उसका तीन गुने हो जाएँगे। ठीक है, आपको एवरेज प्रॉफिट ऑलरेडी इस सवाल के अंदर गिवन है, समझ रहे हो बात आप। अब मुद्दे की बात है, <coughs> गुडविल कह रहा है, गुडविल कह रहा है ये गुडविल आप निकालोगे कैसे सर, सुपर प्रॉफिट इनटू में थ्री टाइम, इनटू में तीन कर दोगे। आपको सुपर प्रॉफिट निकालना है तो सुपर प्रॉफिट क्या कहता है, super profit is equal to average profit minus में, सर एवरेज प्रॉफिट क्या कहता है क्वेश्चन में गिवन है सर इकतीस हजार, लेकिन मैंने कहा था जो ये प्रॉफिट गिवन है ये बिजनेस का प्रॉफिट होना चाहिए। आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपने बीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है जिसके ऊपर आपने कमाया भी है कितना, पांच परसेंट कमाया होगा। तो अगर इस पे पांच परसेंट की कमाई वो भी इसके अंदर इंक्लूडेड होगा, अजम्पशन ले रहे हैं कि किसमें इंक्लूडेड है, इसी में। तो व्यापार का प्रॉफिट, बिजनेस का प्रॉफिट तो भैया इकतीस हुआ ही नहीं ना, सोचो बिजनेस का प्रॉफिट तो नहीं हुआ, क्योंकि इसके अंदर माना जाएगा कि सर आप बीस हजार पे जो आप पांच परसेंट की इनकम कमा रहे हो, दैट इज आप एक हजार रुपए जो कमाई की है, ये तो बिजनेस का प्रॉफिट है ही नहीं, ये तो आपका ऐसा ही आ गया, आपने पैसा स्पेयर पैसा पड़ा हुआ था लगाया और आ गया। तो बिजनेस का प्रॉफिट अगर मैं एवरेज प्रॉफिट आपको बोलूं तो एवरेज प्रॉफिट आएगा, पहले मेरे सवाल के अंदर एवरेज प्रॉफिट अगर मैं बोलूं यहाँ पे एक हजार ये, ठीक है, अगर एवरेज प्रॉफिट निकालूं यहाँ तो सर एवरेज प्रॉफिट आएगा हमारा इकतीस हजार तो है, और इसमें सर हजार रुपए ना इंटरेस्ट वाला हमारा बिजनेस से रिलेटेड ही नहीं होता कभी, दैट इज आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे कोई डाउट? अब हमें क्या निकालना है सर? नॉर्मल प्रॉफिट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें एवरेज कैपिटल चाहिए और इनटू में क्या चाहिए? रेट चाहिए। ठीक है, प्रॉफिट सवाल में आ गया आपका तीस हजार। मैंने बोला एवरेज प्रॉफिट ही हमारा एक्चुअल प्रॉफिट होता है, बताया था कि एवरेज प्रॉफिट ही, याद है भूल गए? अभी बताया था ना, एवरेज प्रॉफिट ही जो होता है वो कौन सा होता है हमारा एक्चुअल प्रॉफिट। तो हम एक्चुअल प्रॉफिट तो निकाल चुके हैं और बैलेंस शीट के अंदर जो भी जानकारी है, ये देखिए कौन से तारीख की गिवन है बैलेंस शीट के अंदर जानकारी, इकतीस। इकतीस का मतलब जो भी हम कैपिटल निकालेंगे फॉर्मूले को यूज करके माइनस प्लस करके, वो कौन से वाला निकलेगा? क्लोजिंग निकलेगा। और हमें कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए अभी हमने फॉर्मूला भी लिखा है, ये इस तरीके से हम कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल सकते हैं। और जो कैपिटल एम्प्लॉयड बैलेंस शीट के डेटा को एक्सट्रैक्ट करके निकालेंगे वो कौन सा कैपिटल एम्प्लॉयड निकलेगा? क्लोजिंग। अगर आपको क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड पता चल जाए और प्रॉफिट पता चल जाए तो एवरेज निकाल ही सकते हो। ये फॉर्मूला लगाया तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लेते हैं यहीं पे। चलिए capital employed, capital employed double E कर रहा हूं, ठीक है ना। Capital employed is equal to, हमें क्या लेना है पहले, टोटल एसेट्स। फॉर्मूले के हिसाब से क्या लेना है हमें, टोटल एसेट, दैट इज आपका टोटल एसेट्स देखा जाए तो तीन लाख, लेकिन मार्केट वैल्यू लेना है तो पांच हजार और ऐड कर देंगे इसमें, तो टोटल एसेट्स कितना हो जाएगा हमारा, तीन लाख पच्चीस हजार और प्लस में पांच हजार, दैट इज, हर बच्चा इससे एग्री है, ठीक है। अब इसमें माइनस करना चालू करो, माइनस क्या कर दें हम इसमें से, लेस कर देंगे सबसे पहले गुडविल अगर दे रखा है तो। क्या सवाल में गुडविल गिवन है? जी गुडविल गिवन था, कितने का, माइनस करिए, माइनस कर दीजिए यहां से, क्या माइनस कर दीजिए प्रिलिमिनरी एक्सपेंस डिस्काउंट, तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस और लेस कर देंगे क्या हम, डिस्काउंट। तो सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कितने हैं, थोड़ा गैप है वो आप मैनेज करिएगा थोड़ा, और ये कितने हैं। अब क्या बोला था, माइनस कर दीजिए एक्सटर्नल लाइबिलिटी। सर एक्सटर्नल क्या क्या है ढूंढ लेते हैं। सर मैंने बोला था प्रेफरेंस शेयर हो, रिजर्व एंड सरप्लस तक की जो भी कहानी है, ये सारा का सारा कौन सा माना जाएगा हमारा, इंटरनल माना जाएगा। ये सारा कौन सा माना जाएगा, यानी सर एक्सटर्नल में एक दो तीन, ये तीनों माइनस करना होगा। रिजर्व नहीं है, ये प्रोविजन फॉर टैक्स है।
आ, एक मिनट, कहता है प्रोविजन फॉर टैक्सेशन कितना है, दस हजार, तो ये एक्सटर्नल लाइबिलिटी का पार्ट माना जाएगा दस हजार। तो टोटल एक्सटर्नल लाइबिलिटी अगर आपसे पूछूँ तो पच्चीस हजार और पचास पिछहत्तर और दस पिचासी, एटी फाइव, ठीक है। तो लेस कर देते हैं आउटसाइड लाइबिलिटी, यही ब्रैकेट में लिख दूँगा कितने, दस प्लस कितने, पाँच प्लस कितने, पच्चीस, पाँच है पचास है, पचास है, तो पिचासी। अब बता दीजिए आपका कैपिटल एम्प्लॉयड क्या आया, ये क्लोजिंग आएगा, हाँ दो lakh, that is closing capital employed. हमें कौन सा कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए rate of return normal profit निकालने के लिए, एवरेज वाला। तो एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकालेंगे बताइए, एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड हमारे पास क्लोजिंग है तो क्लोजिंग वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड, मैं शॉर्ट थोड़ा सा यूज कर रहा हूं, और माइनस क्या कर देंगे हम, क्योंकि क्लोजिंग से जब हमें जाना होता है एवरेज में तो माइनस करते हैं, और ओपनिंग से जब जाना होता है तो क्या करते हैं, प्लस। तो माइनस वन बाई टू ऑफ यानी एवरेज प्रॉफिट। तो यहाँ देखा जाए तो दो लाख और प्रॉफिट कितना था, तो कितना माइनस कर दें, एवरेज बोला जाए तो इसका वन बाई टू में डायरेक्टली लिख रहा हूं पंद्रह, तो कितने आ गए, दो लाख पांच हजार आ गया, ठीक है, दो लाख पांच हजार। अब हमें यहां पे क्या जानना है, normal profit. Sir normal profit क्या कहता है, नॉर्मल प्रॉफिट कहता है कैपिटल इनटू में रेट बाय, तो सर कैपिटल कितने हैं, सर कैपिटल दो लाख पांच हजार। कैपिटल कौन से वाला, मैंने बताया था एवरेज वाला, इनटू में rate ten percent, that is लो जी। अब क्या हम निकाल सकते हैं सुपर प्रॉफिट, थर्टी थाउजेंड माइनस में क्या आ गया बताओ, यही कर देते हैं नौ हजार। क्या गुडविल निकल सकता है? मैं रफली कर रहा हूं जबकि आपको इसके आगे स्टेप को लेके जाना है, मैं आगे ही ले जाता हूं, नहीं तो आप भी ऐसे ही कर दोगे फिर पता चला। चलिए आगे मैं लेके जा रहा हूं sir. Super profit, super profit is equal to तीस हजार माइनस बीस हजार पांच सौ, दैट इज नाइन्टी फाइव हंड्रेड, ठीक है। और <coughs> क्वेश्चन क्या कह रहा था, कितने टाइम, थ्री, दो बीस बाईस, चलिए गुडविल पिचानवे सौ आ रहा है इसका डिफरेंस या दस पाँच सौ? डिफरेंस कितना आ रहा है बताओ। हाँ पिचानवे सौ आ रहा है, चेक करो, पच-, पिचानवे सौ ही आएगा। और इनटू में कितने टाइम बोला था उसने, क्या आ रहा है देखिए कितने आ रहे हैं, अट्ठाईस हजार। आंसर क्या है चौंतीस। इसका टोटल सही बताओ, सही करा या गलत करा? थ्री थर्टी कहता है reserve include provision for taxation ten thousand rupees. तीन तीस माइनस दस हजार माइनस, अरे इन्वेस्टमेंट तो माइनस करना भूल ही गए, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट फॉर्मूले में क्या था, मैंने लिखा ही नहीं लिखा यहाँ, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट वो तो रह गया ना, समझ रहे हो। तो यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ भाई, आप देख रहे थे, आपको बता देना चाहिए था। नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट लेस कितने, अब ये कितने आ जाएँगे आपके भाई। मैं क्या चेंजेस कर रहा हूं सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए, जो लाइव क्लास में स्टूडेंट है उनको भी समझ में आ जाना चाहिए। दैट इज ये दो लाख और ये कितना आ गया, और मैं थोड़ा चेंज यहाँ पे भी कर दूँगा, यहाँ भी चेंज कर देंगे, यहाँ भी चेंज हो जाएगा। अब कितना आ रहा है चेक करो, ग्यारह हजार।
ग्यारह हजार पाँच सौ मल्टीप्लाई थ्री क्या आ रहा है बताओ? ठीक है, तो हमारे कॉन्सेप्ट में कोई गड़बड़ी नहीं था, वो हम लेना भूल गए थे। ठीक है, क्लियर है सभी को?